नमस्कार दोस्तों, study shala 2.0 के आपके अपने परिवार में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों हम environment पढ़ रहे हैं। environment में हम करीब करीब आठ लेक्चर कर चुके हैं और इसके रिस्पेक्ट में मैंने पहला टेस्ट आपको लास्ट टाइम लास्ट वीक कराया था और दूसरा टेस्ट जो कि शेड्यूल था कि मैं करवाऊंगा वीकेंड में, वो हम आज करने जा रहे हैं। इसमें बीस क्वेश्चन है टोटल और अगर आपने अच्छे से रिवाइज किया होगा तो मुझे उम्मीद आप बीस में से बीसों सही करेंगे और आप करेंगे भी। तो आज चलिए देखते हैं, समय को ना गवाते हुए शुरू करते हैं अपने इस टेस्ट को। और आप अपने एक बार वीडियो को पॉज करके अपने आंसर्स को मार्क करिएगा, उसके बाद जो हम आंसर्स डिस्कस करेंगे तो आपका ध्यान पूरी तरह से स्क्रीन पे होना चाहिए, ताकि जो भी मैं पॉइंट्स कवर करूंगा आंसर डिस्कस करते हुए समय वो आपका रिवीजन भी होता जाएगा। तो दोस्तों इसमें कोई वो मत करिएगा, आप पहले आंसर मार्क कर लीजिए वीडियो पॉज करके, उसके बाद जो है आपका आंसर्स के एक्सप्लेनेशन ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये अपने आप में ये कंप्लीट रिवीजन होगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। दोस्तों पहला क्वेश्चन है कि भारत में इसमें से आपको बताना हॉटस्पॉट बताना कौन सा है, यानी कि तप्त स्थल कौन सा है। दोस्तों हॉटस्पॉट मैंने आपको बताया था, एक ऑर्गेनाइजेशन होती है कंजर्वेशन इंटरनेशनल। ठीक है दोस्तों, कंजर्वेशन इंटरनेशनल ये डिक्लेयर करती है हॉटस्पॉट को। ठीक है, अब इसने भारत में टोटल चार हॉटस्पॉट डिक्लेयर किए हैं, वो चारों कौन कौन से हैं अगर आपको याद होगा तो एक हमने हिमालयन के रीजन है हिमालय, दूसरा आपका अंडमान निकोबार द्वीप समूह है जो कि सुंडालैंड का पार्ट है, तीसरा आपका जो आता है पूर्वी के जो हिमालय है जो बर्मा का सटा हुआ एरिया जिसको हम इंडो बर्मा बोलते हैं वो रीजन है, और चौथा जो है वो पश्चिमी घाट है यानी कि जो वेस्टर्न घाट जिसको आप बोलते हैं इंग्लिश में। तो यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शंस में आप देखेंगे कि पश्चिमी घाट वाला जो ऑप्शन है वो सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। और अगर हॉटस्पॉट का जो वर्ड है वो किसने दिया था, वो दिया था नॉर्मन मायर्स ने। नॉर्मन मायर्स ने दिया था, ये ब्रिटिश इन्वायरमेंटलिस्ट थे उन्नीस सौ अट्ठासी में, और इन्होंने हॉटस्पॉट को कैटेगराइज किया था। बाद में कंजर्वेशन इंटरनेशनल ने 1996 से जो है हॉटस्पॉट डेजिग्नेट करना शुरू किया। दो मेन क्राइटेरिया है, एक तो 1500 प्लांट स्पीसीज होनी चाहिए जो वहाँ की ओरिजिनल हो, और दूसरा 70 परसेंट जो वहाँ की biodiversity है वो लॉस हो चुकी हो। ठीक है, तो ये दो क्राइटेरिया थे जो कंजर्वेशन इंटरनेशनल ने दिया था, और नॉर्मन मायर्स ने वो टर्म दिया था हॉटस्पॉट 1988 में। भारत में कुल चार हॉटस्पॉट है। ठीक है दोस्तों, तो आपने अपना आंसर टिक कर लिया होगा। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं हम लोग। ठीक है, इसमें से क्वेश्चन है सर्वाधिक हॉटस्पॉट, सबसे ज़्यादा हॉटस्पॉट जो है वो किस महाद्वीप में पाए जाते हैं दोस्तों? सबसे ज़्यादा हॉटस्पॉट पाए जाते हैं अफ्रीका महाद्वीप में। आप देखते हैं अफ्रीका बहुत ज़्यादा डेवलप नहीं है, जहाँ पे डेवलपमेंट है वहाँ पे हॉटस्पॉट जो है वो कम होंगे, क्योंकि हॉटस्पॉट का मतलब क्या है कि जैसे जहाँ पे बहुत ज़्यादा जैव विविधता पाई जाए, काफ़ी सारे पंद्रह सौ जो है स्पीसीज कम से कम हो, जो वहाँ के एंडेमिक हो, वहाँ के ओरिजिनल हो, सत्तर परसेंट वहाँ पे नुकसान हो चुका हो। तो इस तरह से जो है वो अफ्रीका यहाँ पे नौ है। टोटल जो है वर्ल्ड में कितने हॉटस्पॉट हैं, टोटल जो हॉटस्पॉट है वर्ल्ड में वो आपके कितने हैं, वो छत्तीस हैं। दोस्तों कई जगहों पे चौंतीस दिया होगा, लेकिन चौंतीस गलत है, क्योंकि कंजर्वेशन इंटरनेशनल की वेबसाइट पे आपको टोटल हॉटस्पॉट कितने मिलेंगे, छत्तीस मिलेंगे। जिसमें भारत में कितने हैं, अभी हमने पिछले क्वेश्चन में देखा भारत में टोटल चार हैं। ठीक है दोस्तों, अफ्रीका में नौ हैं। ठीक है, चलिए तीसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तीसरा क्वेश्चन है कि स्वास्थानिक संरक्षण, यानी कि इसको बोलते हैं in situ, in situ conservation, इसका उदाहरण पूछ रहे हैं कि इसमें से कौन सा है जो इन सिटू कंजर्वेशन का उदाहरण है। तो दोस्तों एक्वेरियम देखिए, एक्वेरियम तो नहीं है क्योंकि सबके घरों में एक्वेरियम होता है। एक्वेरियम ओरिजिनल हैबिटेट नहीं है मछलियों का। ओरिजिनल हैबिटेट क्या है उनका, तालाब है या फिर नदियां हैं या फिर झील है या समुद्र है, वो सब उनका ओरिजिनल हैबिटेट होता है। तो एक्वेरियम नहीं होगा। चिड़ियाघर हमने डिस्कस किया था, वो एक्स सिटू का कंजर्वेशन का एग्जाम्पल है। ग्रीन हाउस कुछ नहीं होता। ग्रीन हाउस बेसिकली एक होता है कि मान लीजिए आपके यहाँ पे धूप कम आती है तो आपका जो आपने जहाँ पे खेती करना है या कुछ करना उसके चारों तरफ एक शीशे का एक घर बनाया जाता है, जिसमें एक बार जो जो हीट आ जाती है वो ट्रैप कर जाती है, ताकि उससे जो चौबीस घंटे हीट मिलती रहे उसको, तो उसको ग्रीन हाउस बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, और टाइगर प्रोजेक्ट है, इसके तहत हमने देखा था tigers, national tiger conservation authority जो है वो नेशनल पार्क डेजिग्नेट करती है टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत। टाइगर प्रोजेक्ट कब आया था दोस्तों, उन्नीस सौ तिहत्तर में आया था, आपको पता होगा। और टोटल भारत में कितने टाइगर रिजर्व्स हैं, टोटल जो टाइगर रिजर्व्स हैं वो टोटल तिरपन है। तीन अभी जो है इन प्रिंसिपल अप्रूवल में है कि उनको भी शामिल किया जा सकता है जल्दी ही, तो टोटल छप्पन हो जाएंगे। वो तीन कौन से हैं, एक तो रत्ना पानी है, एक सो, सोना बेड़ा है, ठीक है दोस्तों, और एक ओरांग है। ठीक है, तो ये तीन है जो प्रिंसिपल अप्रूवल में। ओरांग कहाँ पे है आपका, आसाम में है, और सोना बेड़ा आपका उड़ीसा में, रत्ना पानी एमपी में। ठीक है, तो ये तीनों को अप्रूवल मिल जाएगा तो टोटल छप्पन हो जाएंगे, लेकिन फिलहाल के लिए तिरपन टाइगर रिजर्व्स हैं और ये टाइगर प्रोजेक्ट उन्नीस सौ तिहत्तर में आया था। ठीक है दोस्तों, चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। मानवीय क्रियाकलापों से पूर्ण निषिद्ध, पूरी तरीके से जहाँ पे रोक हो, ऐसा कौन सा क्षेत्र है? दोस्तों मैंने आपको चार एरिया बताए थे, उनके चारों के संरक्षण के हिसाब से। एक तो सबसे मैंने आपको बताया था कि प्रोटेक्टेड एरिया यानी कि संरक्षित वन, उसके बाद रिजर्व फॉरेस्ट मैंने आपको बताया था, और उसके बाद प्रोटेक्टेड एरिया सबसे पहले आता है, फिर रिजर्व फॉरेस्ट आता है, फिर आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आता है, फिर नेशनल पार्क आता है। तो सबसे ज़्यादा जो प्रोटेक्शन दी जाती है वो राष्ट्रीय पार्क को दी जाती है। ठीक है दोस्तों, सबसे ज़्यादा यहाँ पे ह्यूमंस का कोई भी क्रियाकलाप हो, कोई भी काम हो, वो पूरी तरीके से प्रोहिबिटेड है, आप कुछ नहीं कर सकते। बहुत एक्सट्रीम कोई आ, काम होगा जब, तब उसके लिए आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। तो जो ऑप्शन बी होता है वो आपका सही है। ठीक है, चौथे का ऑप्शन बी सही है।
पांचवा देखते हैं, वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब पारित हुआ था? दोस्तों वन्य जीव संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था उन्नीस सौ बहत्तर में, मैंने आपको बताया। और उसी साल जो है भारत ने स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में भाग लिया था उन्नीस सौ बहत्तर में, और उसी साल जो है पाँच जून को ये कॉन्फ्रेंस हुई थी स्टॉकहोम उन्नीस सौ बहत्तर में। और इसी के दिन जो है यूएनईपी संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण प्रोग्राम लॉन्च हुआ था। और इसको हम कब कैसे मनाते हैं? पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं, environment डे। ठीक है दोस्तों, पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, अब आपका उन्नीस सौ बहत्तर ऑप्शन से हो जाता है। उन्नीस सौ अस्सी में आपका वन संरक्षण अधिनियम आया था, यानी कि फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट आया था। दो हज़ार में कुछ नहीं था। और उन्नीस सौ छियासी में आपका environment प्रोटेक्शन एक्ट आया था, यानी कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। ठीक है दोस्तों, तो ये ऑप्शन जो आपका वन्य जीव संरक्षण अधिनियम में उन्नीस सौ बहत्तर सही हो जाता है। चलिए चौथे क्वेश्चन, पांचवें छठवें को पढ़ते हैं। पेड़ पौधों को वन्य जीव संरक्षण अधिनियम की किस सूची के तहत संरक्षण प्राप्त है? दोस्तों वन्य जीव संरक्षण अधिनियम यानी वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में टोटल छह सूचियां हैं। इसमें से पहले दूसरे में अत्यधिक संरक्षण है जीव जंतुओं के लिए, तीसरे चौथे में थोड़ा कम संरक्षण है, लेकिन ये दोनों किससे रिलेटेड है? चारों जीव जंतु से रिलेटेड है। ठीक है दोस्तों, पांचवा जो अधिनियम है उसमें आप जानवरों को मार सकते हैं, ठीक है, किसको मार सकते हैं उसके बारे में है। और छठवां जो सूची है वो पेड़ पौधों के बारे में है, अगर उनका आप खेती करना चाहते हैं, अगर आप उनके बारे में उनको व्यापार करना चाहते हैं तो वो सब आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो जो आ, कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा? छठवां। छठवीं जो अनुसूची है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम में वो हमें पेड़ पौधे के संरक्षण के बारे में बताती है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। चलिए, सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व्स किस राज्य में है? ठीक है, सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व्स किस राज्य में है? तो सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व्स एमपी में है। ठीक है, उसके बाद अभी एक जो सबसे लेटेस्ट है उसको कूनो नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया है। इसके बाद ये इलेवन था। ठीक है, तो ग्यारह नेशनल ग्यारह नेशनल पार्क सॉरी ग्यारह टाइगर रिजर्व है टोटल जो एमपी में आते हैं। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। इनमें से कौन सा सही सुमेलित है? देखना है आपको कि कौन सा सही सुमेलित है। ठीक है दोस्तों, अब इसमें आप देखिए सबसे पहले अर्थ समिट। दोस्तों एक अर्थ समिट हुई थी, अगर आपको याद हो उन्नीस सौ बानवे में, रियो समिट बोलते हैं उसको। ठीक है दोस्तों, रियो समिट बोलते हैं। ठीक है, तो वो कब हुई थी? <clears throat> सॉरी, वो हुई थी उन्नीस सौ बानवे में। बेसिकली ये environment के ऊपर थी, environment क्लाइमेट चेंज के बारे में बात करती है ये समिट। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट समिट थी क्योंकि इसमें तीन बॉडीज़ का जो है एक तरह से तीन बॉडी बनाई गई थी। तीन बॉडी कौन सी थी दोस्तों? एक थी तो U N F triple C थी, एक थी यूएनसीबीडी यानी कि biodiversity और एक यूएनसीसीडी था यानी कि डेजर्टिफिकेशन से रिलेटेड। ये तीन बॉडी इस अर्थ समिट में बनाई गई थी। रियो में अर्थ समिट हुई थी, इसको इसलिए इसको रियो समिट भी बोलते हैं। कार्टाजेना प्रोटोकॉल दोस्तों 1988 में नहीं आया था, गलत है ये, ये 2003 से लागू हुआ था और 2000 में साइन हुआ था। ठीक है दोस्तों, तो ये ऑप्शन आपका गलत हो जाता है। तो पहला सही सुमेलित है और biodiversity अधिनियम जो आया था 2002 में आया था, ये बिल्कुल सही है। तो आपका जो है पहला और तीसरा ये ऑप्शन सही हो जाते हैं, दोनों सुमेलित हैं। ठीक है, चलिए नौवें क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। सबसे ज़्यादा एक सींग वाले गैंडे किस राष्ट्रीय उद्यान में है? दोस्तों सबसे ज़्यादा जो एक सींग वाले गैंडे मैंने आपको बताया था वो काजीरंगा नेशनल पार्क में है। लेकिन अगर पूछा जाए कि डेंसिटी सबसे ज़्यादा किस में है, घनत्व तो सबसे ज़्यादा किस में है, तो पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में है। ये दोनों ही असम में है। ठीक है दोस्तों, दोनों असम में है। और एक तरह से कह सकते हैं कि यहाँ पे एक जो है आईआरवी करके Indian rhino vision programme launch किया गया था ये असम के लिए। ठीक है, इनकी संख्या बढ़ाने के लिए 2020 तक इनकी संख्या बढ़ाने के लिए प्रोग्राम लॉन्च किया था इंडियन राइनो विजन। और ये बेसिकली पोबितोरा को एक और नाम बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, मिनी काजीरंगा भी बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, मिनी काजीरंगा। ठीक है, तो ये आपका ऑप्शन क्या सही हो जाएगा, काजीरंगा नेशनल पार्क। ठीक है, कोई कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए, काजीरंगा नेशनल पार्क में सबसे ज़्यादा एक सींग वाले गैंडे पाए जाते हैं। ठीक है, अब बात आती है सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क किस राज्य में है। ठीक है, सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क कहाँ पे पाए जाते हैं? अभी हमने देखा सबसे ज़्यादा टाइगर रिजर्व किसमें पाए जाते हैं, एमपी में, और सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क भी एमपी में ही पाए जाते हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए आपको कमेंट सेक्शन में बताना कि कितने नेशनल पार्क है टोटल एमपी में। ठीक, क्वेश्चन नंबर 11 पे चलते हैं। विश्व जैव विविधता संरक्षण यानी कि वर्ल्ड biodiversity कंजर्वेशन से कौन सा प्रोटोकॉल इसमें से संबंधित है? ठीक है दोस्तों, अभी हमने एक प्रोटोकॉल पढ़ा था कार्टाजेना, ठीक है, कार्टाजेना प्रोटोकॉल, और एक ही आपका नगोया प्रोटोकॉल। ठीक है, कार्टाजेना कब आया था? 2003 में आया था, फोर्थ में। नगोया आया था 2014 में। ठीक है, तो ये दो प्रोटोकॉल है, दो दोनों ही biodiversity से रिलेटेड है, सीबीडी से रिलेटेड है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, नगोया प्रोटोकॉल। ठीक है, अब बात आती है ओजोन परत की। ओजोन परत को हानि पहुंचाने वाला सबसे घरेलू उपकरण कौन सा? आप देख रहे होंगे सबके घरों में एसी, फ्रिज रहता है, तो ये दोनों ही बेसिकली जो है ओजोन परत को हानि पहुंचाते हैं। क्यों? क्योंकि ओजोन एयर कंडीशनर जो होते हैं आपके घरों में, एयर कंडीशनर जो एसी वगैरह लगे होते हैं, इसमें से एक गैस निकलती है एचएफसी, ठीक है दोस्तों, और सीएफसी, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन और क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ये दोनों ही गैसें जो है ओजोन लेयर को बहुत ज़्यादा हार्म पहुंचाती हैं। इसीलिए आजकल जो है बेसिकली एयर कंडीशनर्स की जो यूजेस हैं उसको कम करने की बात की जाती है, और यही दोनों है गैसेज जो सबसे ज़्यादा पोटेंट ग्रीन हाउस गैस भी है, ये ओजोन लेयर को नुकसान पहुंचाती है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, एयर कंडीशनर, एयर कंडीशनर ही वो है जो सबसे ज़्यादा ये एचएफसी और सीएफसी निकालते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं।
विश्व का एकमात्र कार्बन मुक्त देश कौन सा है? दोस्तों कार्बन मुक्त का क्या मतलब होता है? कार्बन मुक्त का मतलब है जितना हमने कार्बन उत्सर्जन किया उतना ही हमने अवशोषित भी कर लिया, ठीक है। तो ये स्थिति जो होती है वो कार्बन मुक्त होती है, ठीक है। अब कार्बन मुक्त देश कौन सा है? स्वीडन है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन आपका हो जाएगा स्वीडन ही सही ऑप्शन है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विश्व का एकमात्र कार्बन ऋणात्मक देश कौन सा? Carbon negative. Carbon negative का मतलब होता है कि आपका जो अवशोषण है, अवशोषण है कार्बन का, वो उत्सर्जन से ज़्यादा है, ठीक है दोस्तों। तो जो अवशोषण है वो ज़्यादा है उत्सर्जन से, तो कार्बन निगेटिव कहलाता है वो कंट्री, ठीक है। और दुनिया में एकमात्र इकलौता देश है भूटान, ठीक है दोस्तों। भूटान ही एकमात्र ऐसा देश है जो कार्बन निगेटिव है, ठीक है। तो आपको ये जानकारी होनी चाहिए और इसको आप क्वेश्चंस कभी पूछा सकता है, अभी तक कहीं पूछा नहीं गया है और ये बहुत ही यूनिक इन्फॉर्मेशन है। तो भूटान एकमात्र ऐसा देश है जो कार्बन निगेटिव है, ठीक है, कार्बन ऋणात्मक है। ये अवशोषण ज़्यादा करता है कार्बन का बजाय उत्सर्जन के, ठीक है। चलिए पंद्रहवें क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। कार्बन उत्सर्जन में भारत किस नंबर पे आता है? दोस्तों कार्बन उत्सर्जन एक बहुत ही बड़ी समस्या है, ग्लोबल वार्मिंग और ये सब चीज़ें आजकल बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में बड़ी समस्या हो गई है। इसीलिए सारे देश जो है कार्बन को ख़त्म करने की बात कर रहे हैं, कार्बन न्यूट्रल होने की बात कर रहे हैं। भारत ने भी कॉप ट्वेंटी, कॉप ट्वेंटी सिक्स जो हुआ अभी कहाँ पे हुआ? ग्लासगो में हुआ, ठीक है दोस्तों। कॉप ट्वेंटी सिक्स ग्लासगो में हुआ। ग्लासगो कहाँ पे है? ब्रिटेन में है, ठीक है। यहाँ पे कॉप ट्वेंटी सिक्स, ट्वेंटी सिक्स हुआ है। इसमें भारत ने कहा है कि 2070 तक हम कार्बन न्यूट्रल देश बन जाएंगे, मतलब जितना हम कार्बन उत्सर्जन करेंगे उतना ही अवशोषित करेंगे। कब तक बनेंगे? 2070 तक। तो भारत फिलहाल कार्बन एमिशन में किस मामले, किस नंबर पे आता है? पहले पे आपका आता है चाइना, फिर यूएसए, फिर इंडिया। तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा? तीसरे, तीसरे नंबर पे आता है भारत कार्बन उत्सर्जन में। चलिए सोलहवें नंबर बढ़ते हैं। अब इस चारों क्वेश्चन में स्वास्थानिक संरक्षण में सबसे ज़्यादा संरक्षण किसको प्राप्त है? ये क्वेश्चन देख लीजिए आप, राष्ट्रीय उद्यान, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह में चलते हैं। जीवों के एक समुदाय से दूसरे समुदाय द्वारा प्रतिस्थापन को क्या कहते हैं? दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि मान लीजिए कोई बहुत ही बंजर जमीन हो, वहाँ पे कभी पेड़ पौधे ना रहे हों, तो धीरे धीरे कभी कोई जैविक परिवर्तन हुआ, कोई पर्यावरण परिवर्तन हुआ, तो उस परिवर्तन से क्या होता है कि वहाँ पे पहले तो कोई चीज़ नहीं थी, लेकिन अब जो है धीरे धीरे वहाँ पे environment, वनस्पतियों का उद्गमन होने लगता है, ठीक है दोस्तों। तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं? अनुक्रमण कहते हैं, ठीक है। उस प्रोसेस को अनुक्रमण कहते हैं, जो इस तरह से डेवलपमेंट होता है। अनुक्रमण दो टाइप का होता है, एक तो प्राथमिक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी यानी कि द्वितीयक। प्राइमरी अनुक्रमण वो होता है जहाँ पहले से ही कुछ भी ना रहा हो, ठीक है, पहले से एकदम कुछ ना रहा हो, केवल पत्थर वत्थर रहे हो, एकदम एकदम बंजर जमीन रही हो, वहाँ पे जब कोई वनस्पतियाँ उगती हैं तो उसको प्राथमिक उत्करण अनुक्रमण कहते हैं। ये जो है बहुत ही ज़्यादा स्लो होता है और जनरली ये नेचुरल होता है। लेकिन द्वितीयक जो उत्क्रमण होता है, यहाँ पे पहले पेड़ पौधे रहे होंगे, कुछ परिवर्तन हुए environment में, जिसकी वजह से अब धीरे धीरे वो पहले वाले पेड़ पौधे खत्म हो रहे हैं, अब धीरे धीरे दूसरा टाइप के पेड़ पौधे उग रहे हैं, तो उसको द्वितीयक बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, द्वितीयक बेसिकली फास्ट होता है, क्यों? क्योंकि ऑलरेडी वहाँ पहले से ही काफ़ी सारे वेजिटेशंस थे, तो उस हिसाब से वहाँ न्यूट्रिशंस थे सॉइल में, मिट्टी में, और वहाँ पे उनको कोई दिक्कत नहीं होती, तो वह धीरे धीरे ग्रो करने लगते, उसको द्वितीयक अनुक्रमण बोलते हैं। ठीक है, तो बेसिकली ये जो प्रोसेस है एक समुदाय से दूसरे समुदाय द्वारा प्रतिस्थापन है, उसको पारिस्थितिकी अनुक्रमण बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, ये दो टाइप का होता है, प्राथमिक द्वितीयक। सबसे तेज कौन सा होता है? प्राथमिक स्लो होता है, द्वितीयक तेज होता है। क्यों होता है अभी मैंने आपको बता दिया। ठीक है, तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा? पारिस्थितिकी अनुक्रमण। जैव रासायनिक चक्र क्या होता है? जो हमारे साइकिल होती है हमारे environment में, भू चाहे वो केमिकल हो चाहे वो फिजिकल हो, पानी चक, जल चक्र आप जानते होंगे, तो एक तरह से चक्रण होता है कि जल पहले तो समुद्र से भाप भाप बन के ऊपर जाता है, फिर संघनन के द्वारा वो बारिश के फॉर्म में नीचे आता है, तो ये पूरा चक्र चलता रहता है, वो सब जैव भू रासायनिक चक्र के अंतर्गत आता है। पारिस्थितिक आक्रमण क्या होता है? जो इन्वेजन होता है एलियन स्पीसीज का, जिसकी वजह से इकोसिस्टम हमारे प्रभावित होता है, वो पारिस्थितिक आक्रमण कहलाता है। पिरामिड क्या कहलाता है? हमने आपको बताया था तीन टाइप के पिरामिड, जिसमें एक तो ऊर्जा का पिरामिड होता है, एक नंबर का पिरामिड होता है और दूसरा बायोमास का पिरामिड। तो ये तीन टाइप के पिरामिड होते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए। ठीक है, चलिए अठारहवें क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। जीवों की संकटग्रस्त जातियों की सूचीबद्ध करने वाली पुस्तक को क्या कहते हैं? दोस्तों IUCN एक बॉडी है जो इस रेड डेटा बुक को पब्लिश करती है। इसमें जो है जीव जंतु हों या पेड़ पौधे हों, उनकी जो संकटग्रस्त जातियां हैं उनको सूचीबद्ध किया जाता है। इसमें टोटल छः कैटेगरी होती हैं। ठीक है दोस्तों, तो वो छः कैटेगरीज को इसमें बताया जाता है। वो छः कैटेगरीज ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, आप अगर जानना चाहें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं। क्रिटिकली इंडेंजर्ड होते हैं, फिर एक होता है एक्सटिंक्ट होते हैं, फिर एक होता है वल्नरेबल होते हैं, फिर एक होता है इंडेंजर्ड होते हैं, फिर एक होता है लीस्ट कंसर्न, एक होता है नियर थ्रेटन। तो ये छः कैटेगरी होती है। इन छः कैटेगरीज में IUCN red data book में ये सारी प्रजातियों को उनके जितना उन पर खतरा होगा उस हिसाब से उनको डिवाइड करता है। और बेसिकली इसमें दो पेज टाइप के कलर के पेज होते हैं, एक ग्रीन पेज होता है, एक पिंक पेज होता है। ठीक है दोस्तों, तो जो पिंक पेज होता है उसमें जो संकटग्रस्त जातियां हैं उनको सूचीबद्ध किया जाता है, और जो ग्रीन पेज होता है उसमें जो संकटग्रस्त नहीं है या बहुत कम है या जिनका जिन पे सुधार हो चुका है उनको रखा जाता है। ठीक है, तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि IUCN जो है वो बॉडी कैसी बॉडी है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है। ठीक है, आपको एक कमेंट सेक्शन में बताना है। चलिए उन्नीसवें क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं।
यूएनईपी, यूएनईपी दोस्तों मैंने आपको बताया था, इसका जो गठन हुआ था वो 5 जून को हुआ था। कब हुआ था? स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में हुआ था। स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस कहाँ हुई थी? स्टॉकहोम में हुई थी, 1972 में हुई थी। भारत ने भी इसमें पार्ट लिया था और इसी दिन यूएनईपी का गठन हुआ था। इसी को हम पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है दोस्तों, पर्यावरण दिवस के रूप में मनाते हैं। और यूएनईपी का जो हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? केनिया में है, नैरोबी में। ठीक है, तो आपको ये जानकारी रखनी चाहिए, केनिया नैरोबी में। ठीक है, और आज की डेट का हमारा आखिरी क्वेश्चन है जो है सेव कुरमा। सेव कुरमा किसने लॉन्च किया था दोस्तों? सेव कुरमा बेसिकली एक ऑपरेशन था जिसमें ऑलिव रिडले टर्टल, ठीक है, एक टर्टल की प्रजाति है ऑलिव रिडले टर्टल। ये इसका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि जो इसका ऊपर का हिस्सा होता है वो ऑलिव का शेप कलर का होता है और ऑलिव रिडले टर्टल इसीलिए इसको नाम दिया गया है। इसको, इसके बचाने के लिए इसका काफ़ी ज़्यादा शिकार हो रहा था, काफ़ी इसकी ट्रे मतलब इसका इंटरनेशनल मार्केट में काफ़ी इसको ट्रेड किया जा रहा था, इलीगल ट्रेड किया जाता था। तो उसको बचाने के लिए डब्ल्यू सी सी बी ने wild life crime control bureau, wild life crime control bureau ने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, इसका नाम था सेव कुरमा। और भी बहुत सारे प्रोग्राम लॉन्च किए थे। अब यहाँ पे देखिए wild life crime control bureau का जो गठन हुआ था वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के तहत हुआ था। ठीक है दोस्तों, यूएनईपी का हेडक्वार्टर हमने देख लिया, पर्यावरण और वन मंत्रालय इसमें कोई लेना देना नहीं है। ठीक है दोस्तों, ये आता बेसिकली पर्यावरण और वन मंत्रालय में ही है। ठीक है दोस्तों, डब्ल्यू सी सी बी जो है वो पर्यावरण और वन मंत्रालय में आता है, लेकिन ये बेसिकली यहाँ पे प्रोग्राम की अगर बात करें तो वो जो लॉन्च किया था डब्ल्यू सी सी बी ने किया था। ऑप्शन आपका क्या होगा? डब्ल्यू सी सी बी। ठीक है, यहाँ आज हमने 20 क्वेश्चन देख लिया है और उम्मीद करता हूँ आपने अच्छा स्कोर किया होगा। बहुत सारे लोगों ने हो सकता है 20 में 20 भी स्कोर किया हो। अपने स्कोर ज़रूर कमेंट सेक्शन में बताएं और आज की क्लास आपको कैसी लगी वो भी ज़रूर बताइए। और अगले संडे फिर हम टेस्ट रखेंगे और तब तक के लिए रिवाइज़ करते रहिए, अच्छे से पढ़ते रहिए, बिना डीमोटिवेट हुए हमेशा अपने लक्ष्य पे फोकस रखिए। क्योंकि दोस्तों कहते हैं कि एक वही है ना कि जो लड़ता नहीं वही हारता है। अगर आप लड़ेंगे, दिल से लड़ेंगे तो आपको सफलता ज़रूर मिलेगी। ठीक है, तो आप अपनी तैयारियों को परखते रहिए, रिवाइज करते रहिए क्वेश्चंस के थ्रू और टेस्ट देते रहिए जितने भी मैं टेस्ट कंडक्ट करा रहा हूँ, और हमारे स्टडी शाला परिवार में जुड़ते रहिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस क्लास को अटेंड करने के लिए। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक जय हिंद दोस्तों।